नमस्कार मैं हूँ अन्पमनूप आप देख रहे हैं दखबरदार हिंदू राष्ट बनाने की बाद बागिस्वरधाम सरकार धीरेंदी कृष्ण सास्त्री जी के द्वारा की जा रही है। बनाने की बात कही जा रही है। किसी संत के द्वारा और यह लंबे वर्सों में इस पश्चतार पर कही गई बात है किसी विव्यक्ति के द्वारे में यह आपका जो राष्टी हिंदू संगठन है वो क्या सोचता है। देगे पहले तुम्हें यह बताना चाहूँगा कि भारत अल्रेडी एक हिंदू राष्ट है। सम्विदान की तहट सिर्फ सील और महर लगाने की अउशक्ता है। लिकिन मैं बड़े गर्व के साथ यह जरू कहना चाहूँगा है। यह हमारे मद्यप्रदेश वे हमारे जवलपुर के लिए बहुत ही खुशी का विशय है। एक दसक के बाद एक ऐसे संथ एक ऐस्लेटको जागरत की लिए है। आपका परीशार जानना चाहेंगे हैं। मैं संदीबोष राष्टि दू सगटन मैं जिलाद्यक्ष जबलपूर। जबनपूर और ये जानना चाहेंगी कि जो पिछले बागेस्व और धान से जुड़े हुए विबाद रहे हैं उन विबादों पर क्या राय है आपकी देखिए हिंदूओं पर हमला मानते हैं आप बिल्कुल जी हिंदूओं पर तो हमला सदया होता आया है बरसों से होता आया यही हमारे सलातन धर्म के लिए एक बहुत मतलब मैं उसको यह कहना चाहूंगा कि यह बहुत हमारा दुरभाग है कि हमारे ही लोग सब कुछ जानते हुए भी सिर्व एक छोटी जी प्रसिद्धि पाने के लिए उन्होंने हमारे युबासंद बागेश्वर दाम सरकार जी क बागेश्वर दाम सरकार का पूर्ण रूपेंड समर्थन करता है और करता रहेगा हिंदू राष्ट के लिए उन्होंने जो वहां से मोहीम छेड़ी है उस मोहीम में हमारा हिंदू धर्म के हर ब्रक्ती माता बैलों से निवेदन है कि वे इस तहद इस मोहीम में जुड़े और देश को हिंदू राष्ट गोशित करवाने में हमारी और हमारे सरकार बागेश्वर धाम सरकार की मदद करें जो सास्क्री जी के द्वारा हिंदू राष्ट बनाने की बात कही गई उस बात से कितना इतिफाक रखते हैं हिंदू राष्ट की आजवशिक्ता है हमारे संथ बागेश्वर धाम महराज को चुकि हमारे हिंदू धर्म में या किसी भी ब्यक्ति में असहायों में ही भगवान ज़्यादा रक्षा करते हैं उनके पुराने इतिहास को आपने देखा होगा वीडियो चैनल के माद्यम से कि महराज जी कितनी परेशानी से जिनके पास खाने के लिए नहीं होता था वो भीक मांग कराते थे बिस्कुट खाते थे और उनके सोने के लिए पानी गरता था जिसमें वो सब भाई बहन माता पिता के साथ सो जाते थे असहायों की रक्षा करने के लिए केवल उनके पास एक तपश्या ही रह गई थी चुक्कि साथ ही उनके पास कोई नहीं था उनने बह एक बात भी कहा है कि मुझे मेरे ही लोग निमंतर नहीं देते थे कि ये ब्योहार नहीं देगा और इससे क्या उमीद की जाए ऐसी इस्तिती में केवल प्रभू का सहारा होता है और जब प्रभू के नस्दीक लोग पहुंसते हैं और पूर्ण रुपेन मनसा अबाचा करना जब पहुंच जाते हैं तो प्रभू उसकी आटोमेटिक रक्षा करते हैं और उनको प्रभू ने आसीरबात दिया आसीरबात पाण कर के और वो प्रभू की क्रपासे लोगों को ठीक कर रहे हैं विमानियादूर ओर रहे हैं चुकि हनवान चालीशा में ये पस्ट लिखा है ना से रोग हरे सपीरा जो सुम्रत मतबल वीरा ठीक है बूत बिसाच निकट नहीं आबे महावीर जब नाम सुनाबे ठीक और इसका ततकालिक लेने के लिए बजरंगबान बना हुआ है और और तेज लेने के लिए अगर भार कर रहे हैं बाट रहे हैं तो क्या बुरा कर रहे हैं हमारे ही पत्रकार बंदू विविन तरीके से श्याम मानौ जी की बात को रख रहे हैं और धर्म को डूबोने की कोशिश कर रहे हैं उनसे निवेदर हैं जब वो छोटे थे पढ़ते थे उनके माता पिता उन्हें नजर जारते थे उस बच्चे की बुखार दूर हो जाती थी ये सब ने देखा लोग मंदरों में जाते होंगे हमारी पत्रकार हैं आज मैयर में जाते हैं और दुनिया में जाते हैं और कहते हैं मंदर में एक दम से हमको करिश्मा मिल जाए कैसे मिलेगा आप पत्रकारों में से पुरी मंदिर चले जाएए जगनात पूरी मंदिर में जंडा किस दिसा में जाता है हवा अगर पूर्व की ओर होगी तो जंडा कहां जाएगा पस्चिम की ओर उड़ेगा उनका चक्र प्रतेक मानों कहीं ख़़ा हो सब के सामने चक्र का सामना होगा ठीक है वहां के समुद्र की लहरें की आवाज जगनात पूरी के गेट तक तो सुना पड़ेगी किन्तों मंदिर के अंदर नहीं सुना पड़ती ऐसा लोगों ने बताया देखा है हवाई जहाज उपर से नहीं निकल तक है उसका र राजिस्तान में के पास एक मंदिर है बाडर पर जहां सेने काके छुप जाते हैं चुकि वहां का करिश्मा ये है देवी दियोताओं का कि वहां बम अगर पाकिस्तान से फेके गए तो वो फूटते नहीं क्या कारण है धर्म में क्या ताकत है इस बात को आजमाने के लिए वहां प्रयास करना चाहिए हमारे कामाख्या देवी मंदिर कामाख्या देवी मंदिर में पत्तर की मूर्ती से राजसुला का आना संभावित है उनके बारे में कहां से क्या होता है ये करिश्मा आज तक कोई नहीं पकड़ पाया उज्जेन चले जाईए उज्जेन में आप काल भारो महाराज के मंदर में जाईए सराप कहा जाती है ये करिश्मा वहाँ जा करके देखिए हिंदू अगर कोई अच्छा लोगों की मदद कर रहा है हेल्प कर रहा है तो उसी की टांग पकड़के घिचने की अबश्यक्ता साइद अपने ही हिंदू भाई मतब एक कहावत कुलहाली ने क्यों काटा पेड़ तो उसी पेड़ के बैट ने उसका साथ दिया इसलिए काटा तो मुझे यह बात कहते हुए बड़े गर्ब के साथ धैरे के साथ मैं कह रहा हूं कि जय हो हिंदूत्य की और कम से कम आप जानते हुए हिंदूत्य की वारे में वास्तिक्ता उजागर तो करें और हम लोग महराज बागिसुर्धाम के साथ में हैं और पूर्ण सायोग के साथ में हैं और ऐसे महत्मा की या संद्य की बानी को चुप ना किया जाए इसके लिए हम लोग आतुर हैं दन्वाद